Hello guys and welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग बैंक निफ्टी और निफ्टी का वीकली से लेके वन आवर टाइमफ्रेम तक डिटेल में एनालिसिस करने वाले हैं। आने वाली वीक में आपको किस तरह से ट्रेड प्लान करना है, अभी मार्केट कहाँ जा सकता है, कहाँ पे बाय करना है, कहाँ पे सेल करना है, एग्जैक्ट लेवल्स के साथ सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके गाइस, तो वीकली पे अगर हम लोग देखेंगे तो क्लियरली यहाँ पे एक अप ट्रेंड चल रहा है बैंक निफ्टी में। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि मार्केट ऊपर गया, रिट्रेसमेंट लिया और यहाँ पे फिर से एक बुलिश कैंडल बनाया था। ठीक है, इस बुलिश कैंडल के बाद अभी तक मार्केट इसके फिफ्टी परसेंट के नीचे क्लोज नहीं कर पाया। बेसिक सा एक फंडा होता है कि इस कैंडल में बायर्स है, सही है। वीकली बेसिस पे लोगों ने, बड़े प्लेयर्स ने यहाँ से बाय करके रखा है, तो फिफ्टी परसेंट से उनको कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला। उनको कब फर्क पड़ने वाला, जब इसके भी फिफ्टी परसेंट यानी कि thirty five thirty four thousand six hundred के आसपास ये लेवल आती है, इसके नीचे अगर आता है तो एक sudden five hundred six hundred का पॉइंट्स का फॉल हो सकता है जो इस लो तक आ सकता है। ठीक है, वीकली चार्ट पे हमको ये दिख रहा है। और लोअर टाइमफ्रेम में अब जाके देखते हैं हम लोग, डेली चार्ट पे देखते हैं कि हमको क्या दिख रहा है। ओके, तो डेली चार्ट पे हमको क्या दिख रहा है, सिंपल सी बात है, यहाँ पर भी एक अप ट्रेंड चल रहा है, ऊपर गया, रिट्रेसमेंट लिया, ऊपर गया, रिट्रेसमेंट लिया और ऊपर गया था, लेकिन अभी इस यहाँ पर आके क्लोज हुआ है। ठीक है, तो अब ये तो हायर हाई का फॉर्मेशन है, नो डाउट। यहाँ पे एक डबल टॉप टाइप पैटर्न बना है, ठीक है, लेकिन ये डबल टॉप जो डेली टाइमफ्रेम का है वो कब प्रूव हो जाएगा, जब ये जो लो है यहाँ पे थर्टी फोर थाउजेंड का, इसके नीचे अगर मार्केट क्लोज करता है तब फिर ड्रास्टिक फॉल आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। जब तक ये अभी इस रेंज में ऊपर के साइड, तब तक अभी भी हमको डरने की कोई बात नहीं, क्योंकि मल्टीपल सपोर्ट्स यहाँ पे है। ठीक है, अब लेवल्स डिस्कस करने के लिए हम लोग और थोड़े से लोअर टाइम फ्रेम्स पर जाते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो डेली पर लास्ट कैंडल बनी है, फ्राइडे की कैंडल, ये भी एक बुलिश कैंडल है। ठीक है, ये थोड़ी सी रेड है, सेलर्स इसमें सिर्फ इतने से है, लेकिन ये जो विक है, ये विक हमको बताती है कि नीचे से अभी भी फिर से बाइंग का प्रेशर आ रहा है। अब ये बाइंग प्रेशर क्यों आ रहा है, इसके लिए हम लोग जाते हैं वन आवर टाइमफ्रेम में। तो वन आवर टाइमफ्रेम में हमको क्या दिखता है, देखिए मार्केट का स्ट्रक्चर क्या होता है। मार्केट हमेशा स्ट्रक्चर के ऊपर चलता है, सही है। पहले ऊपर जाता है, रिट्रेसमेंट लेता है, और अप ट्रेंड का फॉर्मूला क्या है, हायर हाई बनना चाहिए और हायर लोज बनने चाहिए। तो यहाँ पे इसने एक हायर हाई लगा लिया, फिर नीचे आया, तो क्या है इस इस लो को, इस लो ने इस लो को शिफ्ट किया क्या। लास्ट वीक की जो मेरी वीडियो है, एनालिसिस वीडियो, आप वो देख सकते हो, यहाँ पे मैंने बताई थी bank Nifty analysis six days ago. Clearly मैंने यहाँ पे आपको बैंक निफ्टी दिया था कि बाय कर सकते हो आप, इसी फॉर्मूले से दिया था जो हायर हाई बना रहा था मार्केट, ये इस टाइप से। तो मैंने आपको यहाँ पे क्लियरली बताया था और हेड एंड शोल्डर्स पैटर्न भी था एक, उस बेसिस पे मैंने आपको क्लियरली बाइंग के लिए दिया था। तो इतना ज़्यादा टारगेट इसने दे दिया, ठीक है।
तो अब कंटिन्यू करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हमको क्या दिख रहा है, ऊपर गया, रिट्रेसमेंट लिया, फिर से हायर हाई लगाया, फिर हायर लो लगाया, फिर हायर हाई लगाया, फिर हायर लो लगाया। तो यहाँ पे आप अगर देखते हो तो यहाँ पे भी एक इस टाइप की ट्रेंड लाइन भी जा रही है। ये तो हो गया एक पॉइंट, छोटा सा कंफर्मेशन है वो ट्रेंड लाइन का। तो अभी हमको क्या दिखता है, क्या बैंक निफ्टी ने इस लो को ब्रेक किया है क्या? मतलब अभी भी जो हायर हाई और हायर लो का कॉन्सेप्ट है, जो स्ट्रक्चर है, वो अभी भी ऑन है, ठीक है, अभी भी चल रहा है वो। अब यहाँ पे देखते हैं लास्ट जो डे था ट्रेडिंग डे का, उसको किस तरह से हमको एनालिसिस करना है, ठीक है। मैं आप लोग, कुछ लोग बिगिनर होते हैं इसलिए स्लोली आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको समझ पाए क्या एनालिसिस होता है, किस तरह से होता है, ठीक है। और एक चीज़, यहाँ पे जो बाइंग का मोमेंटम है उसको देख के आपको क्या दिखता है, बाइंग का मोमेंटम क्विक है, है ना। फिर सेलर्स जो है धीरे धीरे इस तरह से लाने की कोशिश तो करे, लेकिन फिर से क्या हो रहा है, बाइंग का मोमेंटम क्विक आ रहा है, फिर से धीरे धीरे सेलर्स इसको लाने की कोशिश करे, फिर एक जगह पे मार्केट हॉल्ट लेता है, यानी कि बायर्स एक्यूमुलेट होते हैं, और फिर से यहाँ पे क्या है, बायर्स क्विक मोमेंटम लाते हैं। तो लास्ट जो वीक का, मतलब लास्ट थर्सडे के एक्सपायरी के डे पे जो फॉल आया था वो थोड़ा सा क्विक था, लेकिन इसको फॉलो थ्रू नहीं मिला है, ठीक है। फॉलो थ्रू का मतलब क्या है, इतना मोमेंटम आया, अभी ये हॉल्ट किया है, अब ये हॉल्ट जिस भी डायरेक्शन में ब्रेक करेगा उस साइड एक बड़ा मोमेंटम आ सकता है, ठीक है। तो ऊपर की साइड अगर आपको प्लान करना है तो थर्टी फाइव टू हंड्रेड के ऊपर एक फिफ्टीन मिनट कैंडल अगर क्लोज हो जाती है, या at least five minute candle भी, या फिर आपको कोई बुलिश पैटर्न दिखता है, ठीक है। कैंडल क्लोज की बात हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि थोड़ा सा कंफ्यूज कर देगा वो आपको। सिंपल सी बात है, यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, हॉल्ट किया, मतलब सेलर्स जो है चाहते अगर इतने पावरफुल होते तो यहीं से इस तरह का क्लोज करवाते मार्केट को, या फिर एक नेगेटिव नोट पे क्लोज करवाते। लेकिन जो लास्ट फ्राइडे था वहाँ पे ट्रेडिंग डे पे किस तरह का मूवमेंट हुआ था आप क्लियरली देख सकते हो। तो ऊपर के लिए जो लेवल है वो है थर्टी फाइव टू हंड्रेड और नीचे सेलिंग के लिए जो लेवल है वो है thirty five thousand. Thirty five thousand के नीचे अगर मार्केट निकलता है तो आप फिर से सेल कर सकते हो। टारगेट क्या रहेगा, फर्स्ट टारगेट आपका थर्टी फोर एट हंड्रेड रहेगा, इसके बाद आपका टारगेट रहेगा थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड, और सिक्स हंड्रेड के नीचे एक बार अगर क्लोज हो जाता है तो आपको फिर थर्टी फोर थाउजेंड की लेवल भी देखने को मिल जाएगी आने वाले वीक में। लेकिन स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखते हैं तो अभी भी मार्केट में कहीं ना कहीं बुलिश मोमेंटम है, क्योंकि इतना ईजिली मार्केट ऊपर नहीं जाता है, ठीक है। जब तक रिटेलर्स उसको सेलिंग साइड नहीं जाएंगे मार्केट बड़ा मोमेंटम नहीं करेगा। क्या कर रहा है मार्केट दो हफ्तों से, यहाँ पे आपको सेलिंग के लिए बता रहा है, नीचे क्लोज भी दे रहा है, गैप अप खुल के ऊपर चला जा रहा है, फिर धीरे धीरे सेलिंग को आ रहा है, यहाँ पे आप लोग सेलिंग के लिए एक्टिवेट होते हो, फिर मार्केट गैप अप खुल के ऊपर जा रहा है, फिर से सेम सिनेरियो है और हायर हाई भी लगा रहा है। तो जब तक ये इस लो के नीचे अच्छे से क्लोज नहीं दे देता थर्टी फोर सिक्स हंड्रेड के नीचे, तब तक आप टोटली बेरिश मत होइए। अभी भी market volatile sideways to up trend ये आप कंसिडर करके रख सकते हो, क्योंकि फ्राइडे का मार्केट क्लियरली हमको बता दिया है कि अभी वोलाटाइल और चॉपी सेशन चल रहा है। ऊपर एक लेवल है थर्टी फाइव टू हंड्रेड और नीचे एक लेवल है थर्टी फाइव थाउजेंड। तो ये लेवल के अकॉर्डिंग आपको काम करना है, ठीक है। अब निफ्टी अगर देख लेते हैं हम लोग, निफ्टी को मैं डेली चार्ट पे आपको बता देता हूँ। तो ये मैं आपको लास्ट टाइम से दे, दे रहा हूँ, किस लिए क्या बता रहा हूँ मैं आपको।
सिंपली यहाँ पे एक रेंज है, ठीक है, फिफ्टीन नाइन हंड्रेड के आसपास एक रेंज है और यहाँ पे एक रेंज है फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड। जब भी फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड पे आ रहा है ये क्या कर रहा है, आप ये देखने के लिए हम लोग वन आवर टाइमफ्रेम में जाते हैं, ठीक है। अब वन आवर टाइमफ्रेम में हमको क्या दिखता है, ये देखिए यहाँ पे मैं अगर आपको लेवल बता दूँ फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड की, ये देखिए इस लेवल के आसपास जब भी मार्केट आ रहा है नीचे, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये देखिए ये सपोर्ट जोन है इसका, तो इस जोन में जब भी आ रहा है ऊपर जा रहा है, यहाँ पे आ रहा है रिजेक्शन मिल के ऊपर जा रहा है, फिर से इस जोन के आसपास आया ऊपर चला गया, यहाँ पे आया ऊपर चला गया, यहाँ पे आया हॉल्ट कर रहा है अभी फिर से, तो फिर से ऊपर जाएगा। और इस बार ये जो फिफ्टीन नाइन हंड्रेड लेवल है इसको अगर ब्रेक करता है तो फिर से एक ऑल टाइम हाई देखने को मिल जाएगा। लेकिन दोनों भी साइड का चांसेस बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे नीचे आया हॉल्ट तो करा है, लेकिन जैसा मैंने आपको बैंक निफ्टी में बताया कि अगर यहाँ पे फिफ्टीन सिक्स फिफ्टी की लेवल अगर ब्रेक करता है निफ्टी, फिफ्टीन सिक्स फिफ्टी लेवल इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि फ्राइडे के दिन बहुत अच्छा रिजेक्शन इसको मिल रहा था। यहाँ से आप देख सकते हो कंटिन्यू विक्स बन रहे वन आवर टाइमफ्रेम के ऊपर, तो रिजेक्शन तो है, बायर्स इसमें अभी भी इंटरेस्टेड है बाइंग के लिए। बहुत बड़ा मतलब छोटा सा भी फॉल आता है तो लोग इसको क्रैश वगैरह के लिए अज्यूम करने लगते हैं, तो उस तरह की अभी कोई बात नहीं है, सिंपली एक रेंज में चल रहा है। लाइव मार्केट में मैं आपको इसके और डिटेल्स में लेवल्स वगैरह दे दूंगा बैंक निफ्टी वगैरह के। फिलहाल आप क्लियरली देख सकते हो जो मैंने आपको समझाया, आपके चार्ट्स पे लेवल मार्क कर सकते हो और इस तरह का एनालिसिस आप लोग भी सीख सकते हो, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो और मेरी बाकी वीडियोस देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक है, वहाँ पे मैं लाइव मार्केट के आ, कुछ सेटअप्स प्रोवाइड करता रहता हूँ फ्री में, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, तो आपको हेल्प हो जाएगी। Thank you for watching this video guys, see you in the next video, thank you.